गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं राजेश सर आप सबका स्वागत करता हूं KAABIL ACADEMY के इस प्लेटफॉर्म पे, इस यूट्यूब चैनल पे, जहां पे आप लगातार WBTET 2022 जिसकी परीक्षा 11 दिसंबर को और रजिस्ट्रेशन 14 अक्टूबर से शुरू होने वाली है, जैसा कि नोटिफिकेशन में लिखा हुआ था, इसकी पूरी तैयारी हम लोग कर रहे हैं। जो भी सिलेबस है इसका, इसकी बातचीत हो चुकी है। सी डी पी से लेके childpedagogy हो, इंग्लिश, मैथ्स, आपका ई वी एस हो, है ना, या आपका हिंदी हो, इन सब की प्रिपरेशन शुरू हो चुकी है। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया है KAABIL ACADEMY ने कि 70 दिनों में आपकी प्रिपरेशन पूरी हो जाएगी, बशर्ते आप उसी तरह चले मेरे साथ, जैसे जैसे वीडियो बनती जा रही है आप वैसे वैसे वीडियो देखते जाएं, समझते जाएं, बार बार देखें, जितनी बार हो सके देखें और इनका नोट्स बना लें ताकि आपको चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो सके। पूरी वीडियो आपको मिल जाएगी, बस धैर्य रखें, ठीक है। किसी में चीज़ में आप हड़बड़ी ना करें। लर्निंग का जो प्रोसेस होता है वो स्लो, स्लो होता है लेकिन स्टीडी होता है, तो आप मेरे साथ चलते चलिए, आपको सब कुछ सही समय पे पूरा हो जाएगा। प्रैक्टिस सेट भी हम लोग कर लेंगे, ढेर सारा कर लेंगे अंत में जाके, ताकि अब एग्जाम्स के पहले पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप परीक्षा दे सके। ये बात आप एकदम गांठ बांध लीजिए कि आपकी परीक्षा बहुत अच्छी होने वाली है और आप अच्छे मार्क्स से पास भी होने वाले हैं। आज का जो टॉपिक है <clears throat> ये टॉपिक इसलिए इम्पोर्टेंट है, आ, कई मायनों में आसान भी है और कई मायनों में ये दिक्कत भी दे जाता है कि आपको लगता है कि आपने आंसर सही करके आए हैं, लेकिन जहां थोड़ा सा आप लापरवाह हुए आपका आंसर गलत हो जाता है। आज का जो टॉपिक है वो है अनसीन प्रोज और अनसीन पोएट्री, यानी कि अपठित गद्यांश और अपठित पद्यांश। यानी कि पैसेज आता है एक 5 नंबर का पैराग्राफ आता है जिसे पढ़ के आपको 5 सवालों के जवाब देने हैं, और दूसरा एक अननोन कविता आती है और उस कविता को और कविता में दिए गए शब्दों के अर्थ को समझ के आपको उसमें दिए गए 5 सवालों के उत्तर देने हैं। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, KAABIL ACADEMY में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पैसेजेस और कविताओं को ले रहे हैं, ताकि हम इस उम्मीद में कि हो सकता है कि हम जो करवा रहे हैं शायद इन्हीं में से कोई एक पैसेज या एक कविता आपके एग्जाम्स में आ जाए। आ जाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो हम प्रैक्टिस तो करेंगे ही कि सवालों के जवाब देने कैसे हैं एग्जाम में, चाहे कविता हो, चाहे गद्यांश हो, चाहे पद्यांश हो, ठीक है। लेकिन एग्जाम में कैसे परीक्षा देनी है इसकी पूरी तैयारी हम करवा देंगे। लेकिन हम बहुत ढेर सारे गद्यांश करेंगे और ढेर सारे पद्यांश कर कविताओं को लेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि जो, जो सिलेक्शन हमने किया है उसमें से कुछ ना कुछ आपके एग्जाम में आ जाए। तो 10 नंबर की वीडियो है आज, गद्यांश 5 पद्यांश 5, 10 नंबर हिंदी में, आप बिल्कुल भी एक नंबर भी इसमें गवा नहीं सकते। तो चलिए, बातें तो होती रहेंगी, सबसे पहले क्लास शुरू करते हैं। देखिए, एग्जाम में जब आपको गद्यांश आएगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे गद्यांश लिया है, एक गद्य का अंश लिया है, पैसेज लिया है, इससे 5 क्वेश्चन आएंगे। गद्यांश को पढ़ने से पहले, गद्यांश को पढ़ने से पहले सबसे पहले जो पांच सवाल दिए गए हैं उन्हें पढ़ने में ज़्यादा समय लगता नहीं है, तो आप पहले पांच सवालों को पढ़ लें और समझ लें कि आखिर पांच सवालों में आपसे पूछा गया क्या है, मांगा क्या गया है। उसके बाद आप पैसेज में जब जाएंगे तो बहुत जल्दी जल्दी आपको सवालों के जवाब मिलने शुरू हो जाएंगे, समय बचेगा। देखिए पहला सवाल क्या है कि जो यहाँ पे सवाल है कि उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक होगा, यानी ये जो गद्यांश का जो शीर्षक है, जो गद्यांश आपको दिया हुआ है, इसका शीर्षक यानी आपको इसका टाइटल बताना है। तो बिना पढ़े तो हम बता नहीं पाएंगे कि मनुष्य और समाज होगा, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, संगति का प्रभाव, मनुष्य का धर्म, यानी मनुष्य समाज और धर्म के बीच ही कुछ दिया हुआ है। खैर तो पढ़ के मालूम चलेगा कि हमें इसका शीर्षक बताना है। मनुष्य को सामाजिक प्राणी कहा गया है क्योंकि क्यों कहा गया है कि वो समाज में रहता है, वह समाज से अलग रह नहीं सकता, वह समाज का अंग है, समाज उसकी सहायता करता है। देखिए जब हम लोग ये सवाल पढ़ेंगे ना तो मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताऊंगा कि एग्जाम में मान लीजिए कि मैथ्स भी है, इंग्लिश ग्रामर भी है, चाइल्ड पेडागोगी भी है, कभी-कभी स्टूडेंट के पास समय ही नहीं रहता है, तब इन सवालों का जवाब देने के लिए आप कॉमन सेंस का इस्तेमाल कीजिएगा। कभी भी कोई नेगेटिव जवाब मत दीजिएगा। कोशिश कीजिएगा हम उन ऑप्शंस को चुने जो पढ़ के ऐसा लगता है कि जो मोरली, नैतिक तौर पे बिल्कुल सही हो सकता है, एक्सेप्टेबल है आज के ज़माने में, कोई भी उसी को आंसर देगा, ठीक है ना। हमने गद्यांश पढ़ा भी नहीं है लेकिन हम बता देंगे कि इसका आंसर क्या होगा। अगर आपके पास समय नहीं है अंत में तब ऐसा कीजिएगा, ठीक है। चलिए ये तो हो गया, आगे देखते हैं। तीन नंबर सवाल है कि समाज के जीवन रहने के लिए आवश्यक है, ठीक है। तीन नंबर जो सवाल है, शायद कुछ मिस्टेक्स हुई है ना क्या, समाज के जीवित रहने के लिए आवश्यक है, ये जीवन नहीं है, ये हो जाएगा जीवित, क्या हो जाएगा ये जीवित। तो समाज के जीवित रहने के लिए आवश्यक है एक दूसरे से मेलजोल, एक दूसरे की सहायता, अपने अपने कर्तव्य का पालन और उपयुक्त जो है सभी, उपयुक्त सभी। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है? एक दूसरे को देखकर बदल जाना, एक दूसरे की नकल करना, एक दूसरे की संगति का प्रभाव पड़ना, एक दूसरे की सहायता करना। व्यक्ति के लिए अपना समाज का तथा देश का हित करने के लिए क्या करना चाहिए? अपने कर्तव्य का पालन, दिन दुखी की सहायता, मिलजुल कर रहना, अच्छे लोगों की संगत, ठीक है। आपने पढ़ लिया होगा, जवाब भी हो सके तो मुझे ऐसा लगता है कि आपने दिमाग में बना लिया होगा, लेकिन फिर भी जो प्रणाली है, जो सिस्टम है, उसे चलते हैं और आगे बढ़ते हैं और हम लोग पढ़ते हैं। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है।
मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यानी कि वो समाज समाज में रहता है, समाज का हिस्सा है। वह सभी कार्य अपने आप नहीं कर सकता। आप अकेले कोई काम कर नहीं सकते ना। वह अनेक कार्यों में दूसरों की सहायता लेता है तो उससे भी दूसरों की मदद करनी पड़ती है। जब वो जब आप समाज में रहते हैं, दूसरों की जब आप सहायता लेते हैं अपने काम के लिए, तो उनके समय में आपको भी सहायता करना पड़ता है। ऐसे ही समाज में चलता है। सहायता के इस प्रकार के आदान प्रदान के अभाव में समाज जीवित नहीं रह सकता। याद है समाज कब जीवित नहीं रह सकता, एक सवाल था। क्या दिया है कि जब आप सहायता के इस प्रकार के आदान प्रदान के अभाव, यानी कि यानी कि आप सहायता लेंगे लेकिन सहायता नहीं करेंगे, या कोई आपसे सहायता ले रहा है लेकिन वो आपको सहायता नहीं दे रहा है, यानी आप एक दूसरे की सहायता के आदान प्रदान को नहीं कर रहे हैं, तो समाज जीवित ही नहीं रहेगा, आप कुछ कर ही नहीं पाएंगे। समाज में रहकर, यानी कि अगर इस लाइन को पढ़ा जाए तो हमारा सवाल क्या था, समाज के जीवित रहने के लिए क्या आवश्यक है। दिया है एक दूसरे से मेलजोल, ठीक है, एक दूसरे से मेलजोल, एक दूसरे की सहायता, अपने अपने कर्तव्य का पालन। बिल्कुल सही है, एक दूसरे से मेलजोल करना भी सही है, एक दूसरे की सहायता भी करना पड़ता है और अपने अपने कर्तव्य का पालन भी करना पड़ता है। यानी कि इसका जो जवाब होगा वो क्या होगा, उपयुक्त सभी, तीनों ही बिल्कुल सही जवाब है। ऐसे ही समाज में समाज समाज जो है जीवित रहता है। ठीक है, आगे है, समाज में रहकर व्यक्ति अनेक लोगों के संपर्क में आता है। हाँ बात सही है, उसमें से कुछ लोग अच्छे होते हैं तो कुछ बुरे, कुछ अच्छे होते हैं और कुछ बुरे होते हैं। ठीक है, मनुष्य पर सभी प्रकार के लोगों का थोड़ा या बहुत प्रभाव अवश्य पड़ता है। मनुष्य पर सभी प्रकार के लोगों का थोड़ा या बहुत प्रभाव पड़ता है, पर यह बात स्पष्ट है कि बुरे लोगों की संपत्ति, नॉट संपत्ति, ये संगति होगा, बुरे लोगों की संगति में रहने पर उस पर बुरा और अच्छे के संपर्क में आने का अच्छा प्रभाव पड़ता है। आप जैसे लोगों के साथ रहेंगे, आपकी, आपका जो आदत होगा, जो स्वभाव होगा, वैसा ही हो जाएगा। अगर आप बुरे लोगों के संगत में हैं तो आप बुरी बातें सीखेंगे, बुरा बोलेंगे, आपके अंदर का जो जो विचार है वो खराब हो जाएगा। अच्छे लोगों के संगति में रहेंगे, साधु संतों के संगति में रहेंगे, जो अच्छे विचार देते हैं, चाहे व्यक्ति हो या साधु हो, तो आपका विचार भी पवित्र होना शुरू हो जाएगा, आप भी अच्छे आप भी अच्छा होना शुरू हो जाएंगे। इसलिए किसी ने ठीक ही कहा है, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। तो याद है आपको ये सवाल हमने पढ़ा था, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, ये जो लोकोक्ति है इसका क्या क्या आंसर होगा? देखिए, एक दूसरे की संगति का प्रभाव पड़ना, बिल्कुल सही जवाब है। अभी मैंने कहा था आप जिस संगत में रहेंगे आप वैसा ही बन जाएंगे, यानी एक दूसरे की संगति का प्रभाव पड़ता है। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, ठीक है, तो ये जवाब हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं।
आगे है, व्यक्ति को चाहिए, व्यक्ति को चाहिए कि वो अच्छे लोगों के साथ उठे बैठे और अच्छे फल प्राप्त करे, जिससे ना केवल अपना बल्कि समाज एवं देश का हित हो। यानी कि देश का हित करने के लिए क्या चाहिए? अच्छे लोगों की संगति करें, अच्छे लोग उठे बैठे। तो बताइए इस गद्यांश का शीर्षक क्या होगा? अगर हम गद्यांश को ध्यान से देखें तो गद्यांश का शीर्षक हम लोग क्या होगा? मनुष्य और समाज, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, संगति का प्रभाव, मनुष्य का धर्म। देखिए है तो चारों सही, पर हम शीर्षक तो चारों को दे नहीं सकते, शीर्षक तो एक ही होता है। इस पूरे गद्य में अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो पहला ही लाइन क्या दिया हुआ है? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। उसके बाद ही इस चीज को लेकर सारी बातें जो हैं इस गद्यांश में कही गई है कि सामाजिक प्राणी होने के नाते वो क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है। एक दूसरे की मदद करनी पड़ती है, सहायता लेते हैं तो सहायता देनी भी पड़ती है। अच्छे लोगों के संगति ही बैठे हैं, बुरे के संगति ही बैठेंगे, तो ये सब समाज के अंदर ही तो होता है ना, क्योंकि वो एक सामाजिक प्राणी है। तो ये देख के हम कह सकते हैं कि इसका जो उपयुक्त शीर्षक होगा वो होगा कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। मनुष्य को सामाजिक प्राणी कहा गया है क्योंकि इसे एक सामाजिक प्राणी क्यों कहा गया है? सामाजिक प्राणी क्यों कहा गया है? वह समाज में रहता है, तो समाज में रहने वाली को ही नहीं, वह समाज से अलग रह नहीं सकता, ठीक है, वह समाज का अंग है और समाज उसकी सहायता करता है। तो मनुष्य को सामाजिक प्राणी क्यों कहा गया है, आपके हिसाब से हम क्या देंगे? क्योंकि देखिए सामाजिक प्राणी आप क्यों होते हैं? आप क्या समाज से अलग रह सकते हैं? आप क्या जंगल में जाके रहेंगे या आप दूसरे ग्रह पे चले जाएंगे? आप कहीं भी जाके रहिए, वहां पे आपको एक समाज में रहना ही होगा, क्योंकि बिना समाज में रहे आप मदद ना ले सकते हैं, ना ही किसी को मदद दे सकते हैं। तो चूंकि आप समाज से अलग ही नहीं रह सकते, पृथक नहीं रह सकते, इसलिए वो क्या होता है, मनुष्य को सामाजिक प्राणी कहा जाता है। तो ये दो हो गया, हमने इसका आंसर दे दिया, हमने इसका आंसर दे दिया। बचा है हमारे पास अंतिम सवाल कि व्यक्ति के लिए अपना समाज का तथा देश का हित करने के लिए क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। बात तो सही है, अपने अपने कर्तव्य का पालन कीजिए। दीन दुखी की सहायता, गरीब की सहायता, आपकी जितनी क्षमता है उस क्षमता के हिसाब से मिलजुल कर रहिए, समाज में तो मिलजुल कर रहना ही पड़ेगा। और अच्छे लोगों की संगत। अब देखिए बातें यहाँ पे सब सारी बातें जो है सही दी हुई है, लेकिन यहाँ क्या बोला है, व्यक्ति को चाहिए कि वो अच्छे लोगों के साथ उठे बैठे और अच्छा फल प्राप्त करे, जिससे ना केवल अपना बल्कि समाज एवं देश का हित हो। इसी जगह गलती होते हैं बच्चों से, उन्हें ये भी सही लगता है, ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, लेकिन इनमें से कोई एक ही सही होगा जो इस गद्य के अनुसार होगा, और गद्य के अनुसार हमारा आंसर होगा अच्छे लोगों की संगत। अच्छे लोगों की संगत, ये हमारा सही आंसर है। तो देखा आपने कैसे हम लोगों ने गद्यांश को एक गद्यांश लिया और गद्यांश को हमने पहले हमने सवालों को पढ़ा। आप सवालों को ले लें, सवालों के ऑप्शंस को आप पढ़ ले, एक आइडिया ले ले, एक बार दो बार आप सवालों को पढ़े, सवालों को ऑप्शंस को पढ़े, उसके बाद जब आप पैसेज पढ़ेंगे तो एक बार के ही पढ़ने से एक बार की पढ़ने से आपको सारे सवालों के जवाब सटीक तौर पे मिलेंगे। आप बहुत ध्यान से कुछ चीज़ों को अंडरलाइन भी करें, पेंसिल रखें अपने पास, कुछ जो चीज़ें हैं पढ़ते पढ़ते आपको लग जाएगा कि पक्का इसके ऊपर कुछ ना कुछ क्वेश्चन आया होगा, तो आप अंडरलाइन करके चलते चलेंगे, देखेंगे कि जब क्वेश्चन आप कर रहे हैं तो आपको आंसर आपके अंडरलाइन पोर्शन से ही मिल जा रहा है, तो काफ़ी आसान हो जाता है। ये छोटी मोटी टेक्निक्स है जिससे हमारा एग्जाम जो है काफ़ी आसान हो जाता है। ठीक है, तो ये हमने कर लिया। चलिए अब अगला, अगला देखते हैं। अगला पैसेज देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पैसेज है। ठीक है, देखिए सवाल ले ले, आज के मानव की यात्रा लक्ष्यहीन क्यों है? लक्ष्य मतलब लक्ष्यहीन मतलब इससे कोई लक्ष्य ही नहीं है। आप चले जा रहे हैं पर आपको पता नहीं आपको जाना कहाँ है। आप पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन पता नहीं आपको करना क्या है, बनना क्या है आपको। ठीक है, तो आज के मानव की यात्रा लक्ष्यहीन क्यों है? उसे अपने लक्ष्य का पता नहीं है, उसमें बुद्धि की कमी है, वह धन के पीछे भाग रहा है, उसने मानवीय मूल्यों को छोड़ दिया, मैं नैतिकता को छोड़ दिया है। चलिए पहले यह है कि यात्रा लक्ष्यहीन क्यों है। मानव की लक्ष्यहीन यात्रा का क्या कारण है? मानव की यात्रा लक्ष्यहीन है, अब पूछा है उसकी लक्ष्यहीन यात्रा का क्या कारण है। मनुष्य किसी को अपने से योग्य बनता या अपने से आगे निकलता नहीं देख सकता। मनुष्य दूसरों से ईर्ष्या रखता है, जलता है। मनुष्य केवल स्वयं को धनी और सुखी बनाना चाहता है, वह अहंकारी है। ये दो सवाल हमने देख लिया। पहला लक्ष्यहीन, उसकी यात्रा लक्ष्यहीन क्यों है और है तो उसके कारण क्या है। इसके बाद तीन नंबर सवाल देखिए, आज के मनुष्य में किस प्रकार की भूख भूख जगी है? कैसी भूख है आज के मनुष्य में? धन की, सुख की, केवल अपनी उन्नति की, प्रसिद्धि प्राप्त करने की। ये पहला है कि किस प्रकार की भूख है आज के लोगों में। जैसे तैसे दूसरों से आगे निकलने का क्या आशा है? जैसे तैसे का क्या मतलब होता है? भाग्य के सहारे आगे निकलना, परिश्रम के बल पर आगे निकलना, भाग्य और परिश्रम दोनों के बल पर आगे निकलना, उचित अनुचित का ध्यान रखे बिना आगे निकलना। और पांचवा सवाल है, उन्नति का संधि विच्छेद कीजिए। संधि विच्छेद आपके एग्जाम में एक तो गद्यांश के माध्यम से एक आ जाएगा, पद्यांश के माध्यम से एक आ जाएगा, और एक आध तो आपको क्वेश्चन में ग्रामर में, हिंदी ग्रामर में ऐसे ही पूछा जाता है। यानी कि आप पकड़ के चलो कि मिनिमम दो और मैक्सिमम चार क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं यहां से, मिनिमम दो मैक्सिमम चार। तो उन्नति का संधि विच्छेद क्या होगा, इनमें से किसी एक को आपको चुनना है। तो ये टेक्निकल मैटर है और संधि विच्छेद पे और समास पे मैं अलग से एक स्पेशल क्लास लूंगा जहां आपको संधि विच्छेद समास बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा और इस पे आने वाले कोई भी सवाल आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे, और जो सवाल मैं कराऊंगा उसके बाहर तो एक भी सवाल आपका नहीं आएगा, इस बात की तो पूरी गारंटी है। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, पैसेज को पढ़ लेते हैं। आधुनिक मानव तेजी के साथ दौड़ रहा है, जो मॉडर्न मैन है, हम लोग जैसे भाग रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं। उसे अपने लक्ष्य का पता नहीं, उसे अपनी मंजिल का पता नहीं, इसलिए उसे खुद नहीं पता कि उसे जाना कहाँ है। यानी उसे ना तो अपने लक्ष्य का पता है, उसे अपनी मंजिल का पता नहीं, इसलिए उसे खुद नहीं पता कि उसे जाना कहाँ है।
उसकी यात्रा लक्ष्यहीन है। अब देखिए, उसकी यात्रा लक्ष्यहीन है, कारण क्या दिया है? उसे अपने लक्ष्य का पता नहीं, उसे अपने लक्ष्य का पता नहीं। तो आज के मानव की यात्रा लक्ष्यहीन क्यों है? क्योंकि उसे अपने लक्ष्य का पता नहीं है, उसे अपने लक्ष्य का पता नहीं है, इसलिए उसकी यात्रा क्या है? लक्ष्यहीन है। तो उसकी यात्रा लक्ष्यहीन है, उसकी यात्रा का कोई उद्देश्य नजर नहीं आता, उसकी यात्रा का कोई उद्देश्य नजर नहीं आता। इसका एक मुख्य कारण यह है कि ना तो वो किसी को अपने से योग्य बनता देख सकता है और ना ही किसी को अपने से आगे निकलता हुआ देखकर सहन कर सकता है। यानी आज के इंसान कैसा है कि ना उसे दो चीजें पसंद नहीं, अपने से ज्यादा किसी को योग्य बनता देख और अपने से आगे किसी को निकलता देख, किसी को पसंद नहीं है, बर्दाश्त नहीं है। ठीक है, यही इसकी लक्ष्यहीन यात्रा का कारण है। देखिए, मनुष्य किसी को अपने योग्य से बनता, यो अपने से योग्य बनता और अपने से आगे निकलता नहीं देख सकता। यही कारण है कि मानव की लक्ष्य, मानव की जो यात्रा है वो क्या है? लक्ष्यहीन है। ठीक है, आगे देखते हैं। तो ये हो गया। आज मनुष्य में स्वार्थ तथा व्यक्तिगत उन्नति की ऐसी भूख, माने अपनी सिर्फ व्यक्तिगत उन्नति, अपनी उन्नति, अपने प्रमोशन से मतलब है, दुनिया जहन्नुम में चली जाए, भाड़ में चली जाए। आज मनुष्य में स्वार्थ हो गया है, सिर्फ अपनी उन्नति की ऐसी भूख जगी है। भूख याद है, भूख पूछा गया था। ये देखिए, आज के मनुष्य में किस प्रकार की भूख जगी है? केवल अपनी उन्नति की। देखिए आंसर मिल गया ना, क्वेश्चन पढ़ के गद्यांश करने का यही फायदा है कि इस भूख ने उसे इंसान से हैवान बना दिया है। कुछ भी करेंगे लोग आजकल, आप देखते ही है ना, रील्स व्लॉग शॉर्ट करने के लोग क्या नहीं करते हैं, किसी भी हद तक नीचे गिर सकते हैं। आज के मनुष्य का एकमात्र लक्ष्य रह गया है जैसे तैसे दूसरों से आगे निकलना, दूसरों को पीछे छोड़ना, और यही नहीं उन्हें हानि पहुंचाने से ही पीछे नहीं हटते हैं। जैसे तैसे का मतलब होता है हेन तेन प्रकेन, साम दाम दंडबद, कुछ भी इस्तेमाल कीजिए, दूसरों को टांग खींचिए, उसे मारिए, उसे पीटिए, उसके साथ हैवानित कीजिए, लेकिन आपको आगे बढ़ना है। तो यहाँ सवाल था कि जैसे तैसे दूसरों से आगे निकलने का क्या आशा है। इसका मतलब होता है उचित अनुचित का ध्यान रखे बिना आगे निकलना। आपको कोई मतलब नहीं है कि आप जो कर रहे हैं वो गलत है सही है, लेकिन आपको सिर्फ आगे निकलना है। तो ये आंसर हो जाएगा। लास्ट खाली बच गया उन्नति। अब देखिए उन्नति का संधि विच्छेद क्या है, इसके लिए तो आपको पैराग्राफ पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसका पैराग्राफ से क्या मतलब है, ये टेक्निकल नॉलेज है। जो सवाल पैराग्राफ से पढ़ने थे, उत्तर आने थे, हमने पढ़ लिए। अब उन्नति का तो हम कुछ कर नहीं सकते, वहां तो उसका आंसर दिया नहीं होगा। उन्नति का जो सही आंसर होता है वो होता है ये उत जोड़ नति, उत जोड़ नति। ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। त में अ है, हम पढ़ाएंगे, और यहाँ पे नौ में भी अ है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है उन्नति में क्यों ऐसा होता है, इसको जब संधि विच्छेद में पढ़ाऊंगा आपको तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो उन्नति का संधि विच्छेद है घ नंबर उत जोड़ नति। ठीक है, तो ये था हमारा दो नंबर पैसेज। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, आगे एक छोटा सा पैसेज मैंने लिया है, बहुत ही आ, काम का है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कभी-कभी जो होता है, जो छोटी चीज़ें होती हैं बहुत ज़्यादा तंग करती है, है ना। फुंसी का अगर ध्यान नहीं रखिएगा तो फुंसी का फुंसा हो जाता है, इसलिए ध्यान रखिएगा इन चीज़ों का। पहले सवाल ले ले। सवाल है, समस्त ग्रंथों एवं अनुभवी जनों के अनुसार जीवन है, यानी हमारे जो जितने भी ग्रंथ हैं और जो अनुभवी लोग हैं उनके अनुसार जीवन एक्चुअली क्या है, क्या है जीवन, ठीक है। हमारे शत्रु कौन है? कठिनाई एवं दुख, कठिनाई और बुराइयां, दुख एवं रोग, दुख है तो सभी दुश्मन, लेकिन अब पैराग्राफ में किसको दिया है वो जानना है। और जीवन तो चुनौती भी है, कसौटी भी है, कर्म क्षेत्र भी है, धर्म क्षेत्र भी है, तो वहां क्या दिया है वो जानना है। विश्व के प्राय सभी महापुरुषों के अनुसार महानता क्या रहस्य है? विश्व में जितने भी महापुरुष हैं जिन्होंने अपनी मेहनत से अपने आप को महापुरुषों की श्रेणी में लाए हैं, उनके अनुसार महानता का रहस्य क्या होता है? अच्छे संस्कार, सद्गुण, संघर्षशीलता, स्वावलंबन। अब देखिए सभी सही है, पर इसमें क्या दिया है वो जरूरी है। सफलता का मार्ग, सफलता का मार्ग प्रशस्त करते हैं दृढ़ इच्छा शक्ति, लगन और परिश्रम, परिश्रम आत्मविश्वास और धैर्य, लगन साहस और दृढ़ इच्छा शक्ति, दृढ़ इच्छा शक्ति, अच्छी शिक्षा और अच्छे संस्कार, ये आपको दिया हुआ है, ठीक है। असफल होने पर भाग्य को दोष देता है कायर व्यक्ति, दुर्जन, अकर्मण्य, भाग्यवादी। ये पांच सवाल आपने पढ़ लिए कि सवाल क्या है। पहले में जीवन आ, क्या है, शत्रु कौन है, आ, महानता का रहस्य क्या है, सफलता का मार्ग कैसे प्रशस्त करते हैं और असफल होने पर भाग्य को कौन दोष देता है। चलिए, समस्त ग्रंथों एवं ज्ञानी अनुभवी जनों का कहना है कि जीवन एक कर्म क्षेत्र है। समस्त ग्रंथों एवं अनुभवी जनों के अनुसार जीवन क्या है? जीवन एक कर्म क्षेत्र है। हमें कर्म के लिए जीवन मिला है, हाँ, काम करने के लिए जीवन मिला है आपको। आप काम कीजिए, जो काम है वही आपका धर्म है। कठिनाइयां एवं दुख और कष्ट हमारे शत्रु हैं। पूछा है ना, हमारे शत्रु कौन है? तो कठिनाइयां और दुख। क्या है? कठिनाइयां और दुख क्या है? हमारे शत्रु हैं, जिनका हमने सामना करना है। करना है, जिंदगी भर आपको सामना करना है, आप इससे तो दूर नहीं भाग सकते। उनके विरुद्ध संघर्ष करके हमें विजयी बनना है। आप अपने शत्रु जो दुख है, कष्ट है, कठिनाइयां हैं, उनके विरुद्ध जितना आप संघर्ष करेंगे उतना आप विजयी बनेंगे। विश्व के प्राय समस्त महापुरुषों के, यहाँ दिया ना, महापुरुष के जीवन वृत्त हमें यह शिक्षा देते हैं कि महानता का रहस्य संघर्षशीलता, परिश्रम, दृढ़ इच्छा शक्ति वो लगन है। अब देखिए यहाँ दा यहाँ पर सवाल दिया था कि विश्व के प्राय सभी महापुरुषों के अनुसार महानता का क्या रहस्य है। महानता का रहस्य आपको देखिए यहाँ पे अच्छे संस्कार, सद्गुण, संघर्षशीलता, स्वावलंबन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन यहाँ पे अच्छे संस्कार, सद्गुण और स्वावलंबन देखिए नहीं है। संघर्षशीलता, परिश्रम, दृढ़ इच्छा शक्ति और लगन, इनमें से कोई नहीं है, केवल क्या है? संघर्षशीलता। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपने यहाँ थोड़ी सी भी गलती की तो ये पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, जबकि यहाँ पे हम एक नंबर भी छोड़ नहीं सकते। तो आगे देखते हैं, ओके, लगन आदि मानवीय गुण व्यक्ति को संघर्ष करने और जीवन में सफलता प्राप्त करने का मार्ग प्रशस्त करते हैं। देखिए सवाल था ना यहाँ पे, सफलता का मार्ग प्रशस्त करते हैं, कौन करते हैं? संघर्षशीलता, है ना, परिश्रम, दृढ़ इच्छा शक्ति और लगन, ये चारों मिलके हमारे जीवन में सफलता का मार्ग प्रशस्त करने का काम करते हैं। तो पढ़िए यहाँ पे, दृढ़ इच्छा शक्ति, लगन और परिश्रम, परिश्रम, आत्मविश्वास, धैर्य, लगन, साहस और दृढ़ इच्छा शक्ति, दृढ़ इच्छा शक्ति, अच्छी शिक्षा, अच्छे संस्कार, सब पढ़ के अच्छा लग रहा है, लेकिन हमें वो लेना है जो यहाँ दिया हुआ है। संघर्षशीलता, परिश्रम, दृढ़ इच्छा शक्ति व लगन। देखिए दृढ़ इच्छा शक्ति, लगन और परिश्रम यहाँ दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है और किसी में लेकिन बहुत कुछ मेल खाता है, लेकिन ये तीनों एक ही जगह कहीं भी नहीं, जो यहाँ दिया हुआ है इनमें से किसी में भी नहीं है, ठीक है, एक दो एलिमेंट जो है मिसिंग है। असफल होने पर भाग्य को दोष देता है कौन? देखिए बोला है परिश्रम ना करने वाला अकर्मण्य व्यक्ति असफल होने पर भाग्य को दोष दे करता है। अकर्मण्य का मतलब होता है जो अपना कर्म ना करे, जो अपना काम ना करे, जो अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मेहनत ना करे। जब वो असफल होता है तो भाग्य को दोष देता है कि भाग्य में ही नहीं था तो मुझे कहाँ से मिलने वाला है, और वो अपने आप को संतुष्ट कर, संतुष्ट कर लेता है कि हाँ मेरा कोई दोष नहीं है। तो जो अकर्मण्य होता है, जो कोई काम नहीं करता, वही वो ऐसा करता है, ठीक है। ये था हमारा तीन नंबर।